साथियों नमस्कार। साथियों जैसा कि आप सभी को पता है, आज एचपीएससी ने पीजीटी का ऑफिशियल जो नोटिफिकेशन है वो निकाल दिया है। आज हम इस वीडियो में जानेंगे पीजीटी हिस्ट्री के बारे में कितनी वैकेंसीज है, क्या टर्म कंडीशन क्वालिफिकेशन है, पेपर पैटर्न क्या होगा, ये सारी चीज़ें जानेंगे। सबसे पहले दोस्तों रेस्ट ऑफ हरियाणा की जो पीजीटी हिस्ट्री की वैकेंसीज है उसका नोटिफिकेशन आप देख सकते हैं। फार्म भरने की जो तिथि है वो अट्ठाईस छः दो हज़ार तेईस होगी और जो लास्ट डेट है फार्म भरने की अंतिम तिथि वो अठारह जुलाई 2023 होगी। तो ये दोनों जो डेट है वो याद रखनी है। फार्म शुरू होंगे अट्ठाईस जून से और लास्ट जो डेट है फार्म भरने की वो अठारह सात दो हज़ार तेईस। अब हम जानते हैं दोस्तों कुल कितनी वैकेंसीज है पीजीटी हिस्ट्री की, क्योंकि हिस्ट्री की जो है बड़ी वैकेंसी है इसमें आप देख भी सकते हैं। टोटल जो वैकेंसीज हैं वो 220 हैं, जिसमें जनरल कैटेगरी की 121 पोस्ट हैं, एससी की चौवालीस पोस्ट हैं, बीसीए की 22 पोस्ट हैं, बीसीबी की 11 पोस्ट, ईडब्ल्यूएस यानी इकोनॉमिक वीकर सेक्शन उसकी 22 पोस्ट है। इसके अलावा दोस्तों 33% जो है वो फीमेल का रिजर्वेशन होता है हॉरिजेंटल, जिसमें जनरल की 40 पोस्ट बनेंगी, एससी की 15 बनेंगी और बीसीए की 7। इसके अलावा दोस्तों ईएसएम जो है एक्स सर्विसमैन, उनका भी 5% हॉरिजेंटल कोटा होता है, जिसमें जनरल की 6, एससी की 2, बीसीए की 1, बीसीबी की 1। इस प्रकार टोटल दोस्तों 220 पोस्ट हैं पीजीटी हिस्ट्री की, जिसमें अगर हम बात आगे दोस्तों करें पेपर पैटर्न का क्या होगा, पेपर पैटर्न ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। तीन भागों में एग्जाम होगा एचपीएससी द्वारा जो आयोजित करवाया जाएगा। सबसे पहले scheme pattern of exam screening test होगा, जिसमें टोटल नंबर ऑफ एमसीक्यू 100 होंगे, यानी 100 क्वेश्चन होंगे, मल्टीपल ऑब्जेक्शन क्वेश्चन जो हैं। Around 80% of total question will be from the concern subject, और इसमें से 80% जो क्वेश्चन है वो सब्जेक्ट से जुड़े होंगे दोस्तों, यानी हिस्ट्री से जुड़े होंगे। और जो रिमेनिंग बाकी बचे हुए क्वेश्चन है from the topic of education psychology, psychology से जुड़े क्वेश्चन आएंगे, जिसमें जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चन होंगे, मेंटल एबिलिटी यानी रीजनिंग के क्वेश्चन होंगे, लॉजिकल रीजनिंग के क्वेश्चन होंगे, प्रॉब्लम सॉल्विंग, न्यूमेरिकल यानी कुछ मैथ के क्वेश्चन होंगे, ये होंगे। और जो टाइम ड्यूरेशन ऑफ एग्जाम है वो 2 घंटे की होगी। इस प्रकार टोटल जो मार्क्स है वो 100 होंगे, सभी क्वेश्चनों के बराबर अंक होंगे। Each question will have 5 option, और बड़ी बात दोस्तों ये है 4 की बजाय 5 ऑप्शन होंगे इसमें जो एग्जाम है। और दोस्तों इसमें लिखा भी है, बहुत ही जो इम्पोर्टेंट बात है, one fourth mark will be deduct from each wrong question, यानी नेगेटिव जो मार्किंग है दोस्तों वो पीजीटी एग्जाम में ज़रूर होगी और ये होगी वन फोर्थ, यानी अगर आपके चार क्वेश्चन गलत पाते हैं तो एक जो आपका क्वेश्चन है उसका नंबर काट लिया जाएगा। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट दोस्तों बात है, यानी जो नेगेटिव है उसका प्रावधान किया गया है। दूसरा जो एग्ज़ाम होगा दोस्तों सब्जेक्ट नॉलेज टेस्ट, जिसकी टाइम ड्यूरेशन तीन घंटे होगी, तीन घंटे का एग्ज़ाम होगा। इसके टोटल जो अंक है वो डेढ़ सौ होंगे और ये जो है सिलेबस का एग्ज़ाम होगा, यानी पीजीटी हिस्ट्री का ही ये क्वेश्चन पूछे जाएंगे इसमें। The number of candidate to be called for interview will be two times, दो गुना जो कैंडिडेट है वो दोस्तों इंटरव्यू के लिए बुलाए जाएंगे। और the weightage of the subject knowledge test will be साढ़े सतासी परसेंट जो होगी। और जो तीसरा दोस्तों पड़ाव है या तीसरी जो स्टेज है वो होगी इंटरव्यू की। The weightage of the interview will be साढ़े बारह परसेंट, यानी टोटल सौ में से साढ़े सतासी परसेंट जो है वो स्क्रीनिंग टेस्ट होगा और साढ़े बारह प्रतिशत जो है वो इंटरव्यू होगा। इस प्रकार दोनों के नंबरों को मिलाकर सौ में से ये जो मेरिट है वो निकाली जाएगी। और दोस्तों जहाँ तक बात पे स्केल की है, सैंतालीस हज़ार छः सौ बेसिक होगी जो एक लाख इक्यावन हज़ार सौ मैक्सिमम तक जाएगी। इसमें समय समय पर जो भी भत्ते हैं D A, H R A, medical वो मिलेंगे। और दोस्तों जहाँ तक बात एज लिमिट की है, आप देख भी सकते हैं, कम से कम 18 साल होनी चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा बयालीस साल होनी चाहिए। जो लास्ट डेट है अठारह सात दो हज़ार तेईस, इसके अनुसार जो एससी शेड्यूल कास्ट है उसको पाँच साल का जो छूट है एज में वो मिलेगी। इसके अलावा जो बैकवर्ड क्लासेज है हरियाणा के, उनको भी पाँच साल की छूट मिलेगी। जो डिसेबल्ड पर्सन है उनको दोस्तों दस साल की जो छूट है वो उम्र में मिलेगी। इसके अलावा दोस्तों जो मिलिट्री पर्सनल हैं उनको भी पाँच साल की छूट मिलेगी। अगर कोई विडोवर है, लीगली डिवोर्स्ड वोमेन है, उसको पाँच साल की छूट मिलेगी। अनमैरिड जो वोमेन है उनको पाँच साल की छूट मिलेगी उम्र में। और जो एक्स सर्विसमैन है उनको भी दोस्तों जो है छूट दी जाएगी। तो दोस्तों मोटे मोटे तौर पर जो पीजीटी हिस्ट्री है उसका शेड्यूल हमने आपको बता दिया है कि 220 पोस्ट हैं, तीन स्टेजों में जो सिलेक्शन प्रोसेस है उसको किया जाएगा। पे स्केल के बारे में, एज क्या है, ये सारी बातें हमने बता दी। जैसे ही 28 जून पोर्ट पोर्टल एक्टिव होगा, आप समय रहते अपना फार्म ज़रूर भरें और अच्छे से दोस्तों तैयारी करें। उम्मीद है अब की बार एच एच पी एस सी इसको विज्ञापन को वापस नहीं लेगी, क्योंकि 2019 से ये जो भर्ती है वो लटकी पड़ी है। बार बार इसका विज्ञापन निकाला जा चुका है, बार बार इसको विड्रॉल कर लिया गया था, लेकिन उम्मीद करते हैं अब की बार ये भर्ती पूरी होकर रहेगी और जल्दी ही होगी। उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत।